चलिए अपने एक और स्टूडेंट से मिलते हैं, अभिषेक से, जिनकी 450 रैंक है, जिनको एनआईटी कुरुक्षेत्र अलॉट हुआ है। तो अभिषेक, इस रैंक और कॉलेज के लिए पहले तो आपको बहुत सारी बधाई।
Thank you sir.
और अभिषेक अपनी सक्सेस जर्नी बताए उसके पहले मैं कुछ बताना चाहूंगा आपको। अभिषेक का इलेवेंथ ट्वेल्थ में कॉमर्स बैकग्राउंड था, बीसीए किया, मैथ्स बैकग्राउंड नहीं था, और फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव करना और कम समय में ये चीज आपके लिए जानना बहुत जरूरी। तो मैं बोलूंगा कि आप सब लोग, वो लोग जो कई बार घबराते हैं कि मैथ्स वीक है, वो अभिषेक से बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो अभिषेक, जो आपकी सक्सेस जर्नी है, मैं चाहूंगा कि आप बच्चों को बताएं, Specially वो बच्चे जिनका मैथ्स नहीं होता है, क्योंकि जो मैथ्स वाले होते हैं वो भी कई बार डरते हैं।
Yes. हाँ। हाँ, उनको डर जाते हैं।
तो आप अपनी सक्सेस जर्नी बच्चों को बताएं।
सबसे पहले तो मैं शरद सर, प्रतीक सर को thank you बोलना चाहता हूँ और उसके बाद में मेरे पापा मतलब जिनने यहाँ तक सपोर्ट करा, मुझे हर सिचुएशन से लड़ना सिखाया, उनको thank you बोलना चाहता हूँ। मेरा B C A third year था जब मैं सितंबर में आया था शरद सर के पास। जब मतलब जब अ, हम अ, मेरी स्टार्टिंग पोजीशन थी, जब बिल्कुल नहीं पता था, मैंने मैथ्स की एक बुक खोल के तक नहीं देखी थी। मैथ्स में मैथ्स के टॉपिक तक नहीं था कि ट्रिग्नोमेट्री करा है, कुछ नहीं पता था। फर्स्ट क्लास थी हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, सर लिख रहे थे आयोटा, हमें आयोटा भी नहीं पता था। मतलब उसके बाद धीरे धीरे मतलब अ, एकदम डिस्ट्रैक्शन हो गया कि क्या करेंगे क्या करेंगे। बहुत लोग बोलते थे कि नहीं नॉन मैथ्स बैकग्राउंड है, नहीं होगा नहीं होगा। पर शरद सर बोले कि तुम मेहनत करो, आराम से होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। हम चालू करें, धीरे धीरे बुक सॉल्व करें। अ, अब लोगों का ये होता है कि वो चार पांच बुक एक साथ सॉल्व करते हैं, उससे कोई मतलब नहीं है। मतलब मेरे मा-, मानने में आप एक बुक सॉल्व करो, पर उसको ज-, जितनी बार कर सकते हो उसको करो। जैसे मैंने, अ, अ, सेल्फ स्कोरर करी थी, उसको करीबन मैंने चार बार सॉल्व करी है, पर उसका ऐसा था कि उसका जो क्वेश्चन था, हर एक क्वेश्चन वो मेरे मतलब, अ, दिमाग में था कि हाँ ये क्वेश्चन इस बुक का ऐसा है। चार बुक सॉल्व करने से कोई म-, मतलब नहीं निकलता, एक बुक सॉल्व करो पर उसको बाय हार्ट अच्छे से सॉल्व करो। उसके बाद, अ, मतलब, अ, अपना, अ, मेरा रूटीन ऐसा था, सुबह सात बजे से आते थे, रात के नौ बजे तक यहीं पे रहते थे, आठ नौ बजे तक घर जाते थे, फिर, अ, खाना खा के फिर पढ़ाई करते थे। ये पूरा रूटीन एकदम सही चल रहा था। बीच में आ गया एकदम से लॉकडाउन। अब हमारे पास ये था कि हमें सीनियर को देखा था, बहुत सारे सीनियर लास्ट ईयर ये हुआ था, उनने लॉकडाउन में पढ़ाई छोड़ दी थी और रैंक नहीं ला पाए थे। पर बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे भी थे कि उनने पढ़ाई करी और ऑल इंडिया रैंक लाए थे। जैसे सर मोटिवेशन देते थे, स्पीच देते थे, उससे म-, लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा हेल्प हुई कि क्या किस वक्त पे क्या स्टेप लेना है आपको। तो, अ, लॉकडाउन में हम सोच लिए थे कि कुछ भी हो जाए हर एक दिन पढ़ेंगे, भले कितने भी घंटे पढ़े। अब लोग बाग क्या करते हैं कि मतलब एक दिन आपने 12 घंटे पढ़ लिया पर अगले दिन पढ़ाई नहीं करी है बिल्कुल भी, मतलब दो अ, ऐसा नहीं होता है। आप डेली पढ़ो, डेली 6 घंटे पढ़ाई करो, पर डेली कंसिस्टेंसी जो होती है वो वो ही रैंक लेके आती है। मतलब मेरे मानने में मेहनत और कंसिस्टेंसी रैंक लेके आती है। तो मैं मतलब डेली लॉकडाउन में भी एक ऐसा दिन नहीं निकला जिस दिन मतलब मैंने बुक नहीं उठाई और मतलब 5-6 घंटे पढ़ाई ना करी हो। लॉकडाउन में थोड़ी कम होती थी, फिर जैसे ही थोड़ा लॉकडाउन एंडिंग में आ गया, सर सर अलाउ कर दिया हमें कि मतलब हाँ ठीक है कोचिंग आ, आ सकते हो। फिर कोचिंग आना चालू कर दिया, जैसे तैसे कवर करे पूरा, उस समय तक हो गया था पूरा। पर अप्रोक्सीमेट हमारा 7 तारीख को पेपर था, 28 तारीख को हम आए यहाँ पे, मतलब एकदम से फीवर टाइप हो गया। आप डॉक्टर को चेकअप करवाए तो चेकअप में बोले कि लिवर इन्फेक्शन है, फूड पॉइजनिंग है, डायरेक्ट एडमिटेड टू हॉस्पिटल। उस समय कुछ समझ नहीं आया, एकदम से दिमाग ब्लैंक हो गया, मतलब पूरा ये मतलब 6-7 महीने की जो मेहनत करी थी सब खराब, ऐसा वैसा। फिर शरद सर का कॉल आया उसी दिन, मतलब अप्रोक्सीमेट हम च- 5 तारीख को एडमिट थे हॉस्पिटल में, उसी समय शरद सर का फोन आया। तो शरद सर बोले कि मतलब जो साल भर मेहनत करें वो एक हफ्ता क्या 2 हफ्ता भी खराब हो जाए ना, कोई फर्क नहीं पड़ता, साल भर तुम मेहनत करो तुम करोगे। बस वही मतलब उस समय हमें लगा हाँ ठीक है। जब पेपर देखा बहुत लोग प्रेशर में आ गए थे, मतलब कुछ सूझा नहीं, अच्छे अच्छों ने पेपर बिगाड़ दिया। पर हम पेपर देखते से बस एक चीज सोचे थे, कुछ भी हो जाए ये पेपर बस कैसे तैसे सॉल्व करेंगे, और बस सॉल्व करे और बस आ गई रैंक सर। सर
अभिषेक ने जो अपनी सक्सेस जर्नी बताई, क्योंकि मैं ये क्लासरूम स्टूडेंट है अभिषेक, और मेरा नजर ऑनलाइन क्लासरूम सभी बच्चों पर रहती है, और क्लासरूम वाले बच्चे रेगुलर क्योंकि कांटेक्ट में होते हैं। तो नंबर वन तो एक तो इसने सितंबर में ज्वाइन किया था, और सोचिए जब ज्वाइन किया था तो मैथ्स में ये कंडीशन थी, मेरे लिए बहुत टफ होता उनके लिए जिनको मैथ्स के बेसिक टर्म, जैसे इसने बोला iota, sine theta, cos theta, वहां से एक तो वर्क चालू किया। दूसरा लॉकडाउन की वजह से थोड़ी पढ़ाई डिस्टर्ब हुई, पर इसने मैनेज रखी, क्योंकि इसने देखा था कि लास्ट ईयर के सीनियर्स में कुछ बच्चों ने कंटिन्यूस रखी पढ़ाई, उनकी रैंक आई, जिन्होंने बिगाड़ी उनकी रैंक बिगड़ गई थी। एक और चीज जो इसके साथ हुई कि पेपर के एक वीक पहले फूड पॉइजन के वजह से एडमिट भी हुआ, ड्रिप भी लगी। इवन 7 अगस्त को जब ये पेपर देने गया था तो सुबह इंजेक्शन लगवा के पेपर देने गया था। आप सोच लीजिए। पर बस मैंने एक ही बात बोली थी कि अपने को हिम्मत नहीं हारनी, साल भर मेहनत की तो पेपर तो छोड़ने नहीं, जो होगा देखा जाएगा। और ये चीज काम आई, और देखो आपने कितना अच्छा रिजल्ट दिया।
यस सर, बिल्कुल भी बिल्कुल।
मैं एक चीज और जानना चाहूंगा, आप बच्चों को बताओ, क्योंकि आपका चैलेंज सबसे पहले मैथ्स नहीं था।
यस।
जैसे मैथ्स वाले बच्चे होते हैं ना, उन्हें मैथ्स आता है।
मैथ्स था, नहीं था। हाँ जी।
आपका चैलेंज था पहले उसके टर्म को समझना, उसके क्वेश्चन को समझना है ना, उसको कैसे फेस किया और फिर उसके बाद रिजल्ट देना।
हम्म हम्म हमको समझ। हाँ जी सर। Yes sir.
और एक इसने और अच्छी बात बोली है, मेरी हमेशा की फिलोसफी है कि 10 बुक सॉल्व करने की जगह एक बुक को 10 बार सॉल्व करो, सेल्फ स्कोरर 4 बार सॉल्व करी, उसका फायदा मिला।
Yes sir.
मैं आप सब बच्चों को बोलूंगा, आप जो भी बुक का फॉलो करते हो, जरूरी नहीं कि जो इसने करी वही करें, पर उसको कई बार कर लें, उससे कंसेप्ट अच्छे बिल्ड होते हैं। तो क्योंकि जो नॉन मैथ्स वाले बच्चों की पहली बात होती है मैथ्स समझना, फिर परफॉर्मेंस देना और फिर रिजल्ट देना, तो उस पर कैसे आपने किया, मैं चाहूंगा ये भी बच्चों को बताओ, ये जानना बहुत जरूरी है बच्चों के लिए।
Yes sir. Non maths math समझना, फिर परफॉर्मेंस, फिर। यस सर। जी सर। जी सर।
मतलब अ, जब अ, बिल्कुल मैथ्स बिल्कुल नहीं था, पर जब हम स्टार्टिंग करे शरद सर के पूरे लेक्चर करे, आज तक एक ऐसी क्लास नहीं होगी जिसका मतलब अ, पूरी थ्योरी में हम शरद सर की आज तक एक कोई क्लास नहीं छोड़ी, क्योंकि हर एक क्लास में इंपॉर्टेंट रहती थी और हर एक क्ल- क्लास में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता था, कुछ ना कुछ नए कॉन्सेप्ट पता चलते थे। पर जब हम स्टार्टिंग करें, हम बेसिक से बहुत अ, ज़्यादा मतलब हर एक चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिए कि ये आया है तो कहाँ से डिराइव हुआ है, कहाँ से कुछ हुआ है। एक एक चीज़ को मतलब अ, जानना बहुत जरूर ज़रूरी था उस समय, क्योंकि हमें कुछ बैकग्राउंड नहीं पता था कि मतलब ये बना कहाँ से, ये कहाँ से करा। तो पहले थोड़ा सा हम आरडी पढ़े थे उस समय, आरडी सब्जेक्टिव जो होती थी, थोड़ा कुछ चैप्टरों की जिसमें दिक्कत आई, सब्जेक्टिव वहाँ की करी, वहाँ के कॉन्सेप्ट समझ में आया। शरद सर का ये था, शरद सर एकदम बेसिक से पढ़ाते हैं, मतलब ऐसा भी नहीं कि आ, किसी का मैथ्स बैकग्राउंड हो या ना हो, आप अगर नॉन मैथ्स बैकग्राउंड वाले भी होगे ना तो शरद सर का स्टार्टिंग फर्स्ट डे तक का लेक्चर हमें समझ में आया था। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की क्लास थी वो हमारी पहली, उसमें हमें कुछ नहीं पता था, पर वो लेक्चर तक समझ में आया था, क्योंकि वो शरद सर एकदम बेसिक से उठा के मतलब minus infinity to plus infinity मान लो, तो मतलब बेसिक से उठा के अ, शरद सर ने एकदम मतलब वहां ले गया। अब बाकी <laughs>
बहुत ही अच्छी बात है, बहुत मेहनत करी।
यस सर, हाँ,
आप देखो, आपने मेहनत से अब एक सक्सेस आ गई ना आपके हाथ में, अब आपको जीवन में पीछे नहीं मुड़ना है।
यस सर, यस
तो अब ऐसे ही आगे बढ़ो और आप उन सभी बच्चों के लिए मोटिवेशनल काम करोगे जिनको मैथ से डर लगता है।
जी सर, हाँ, यस सर, एक बार बोलनी थी, मतलब मैथ से डरो मत, मैथ्स के साथ अगर आप एंजॉय करोगे ना तो मैथ्स अपने आप बन जाएगा, बस ये बात है।
बिल्कुल बोलिए।
आप जितना डरोगे तो मैथ्स डराएगा, पर अगर आप उसको समझ के पढ़, पढ़ाई करिए ना मैथ्स को, हर एक चीज समझी आपने, हर एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझे ना, तो मैथ्स वैसे ही बनना चालू हो जाएगा अपने आप फ्लो में। हमारे साथ वही हुआ है बस।
चलो good, all the best and thank you.
ठीक, thank you sir.